नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे daily Chhattisgarh current affair series में। आज हम 12 जुलाई के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। इस वीडियो की PDF आपको हमारे Telegram पर मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को। चलिए पिछले वीडियो में हमने जो भी पढ़ा था उसका क्विक रिवीजन हम कर लेते हैं। माता श्रीमती बिंदेश्वरी बघेल की प्रतिमा का अनावरण किसने किया है? इसका सही उत्तर है श्री भूपेश बघेल जी ने किया है। और कहाँ किया है? बालोद जिला में किया है। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 में एकल श्रेणी में किन खेलों को शामिल किया गया है? तो कुश्ती और रस्सी कूद को शामिल किया गया है। छत्तीसगढ़ में कहां जी ट्वेंटी देशों के कार्य समूह की बैठक आयोजित होगी? Raipur में होगी। मितानिन कल्याण योजना के अंतर्गत मितानिनों के मानदेय में कितने रुपए प्रति माह की वृद्धि की स्वीकृति प्रदान की गई है? बाईस सौ रुपए की। छत्तीसगढ़ में कब से कब तक जनसंख्या स्थिरीकरण पखवाड़ा चलाया जाएगा? ग्यारह से चौबीस जुलाई तक। छत्तीसगढ़ श्रमजीवी पत्रकार संघ द्वारा प्रकाशित वर्ष दो हज़ार तेईस की दूरभाष निदेशिका का विमोचन किसने किया है? श्री भूपेश बघेल जी ने किया है। Durg जिले का पहला डिजिटल लाइब्रेरी कहां बनाया जा रहा है? खुर्सीपार में बनाया जा रहा है। छत्तीसगढ़ में कितने प्रतिशत तिपहिया वाहन इलेक्ट्रिक हुए हैं? अस्सी प्रतिशत। छत्तीसगढ़ में भोरमदेव पदयात्रा कब से प्रारंभ होगी? दस जुलाई से। एक दिन में आयुष्मान कार्ड पंजीयन के मामले में किस जिले ने प्रदेश में पहला स्थान हासिल किया है? गरियाबंद ने पहला स्थान हासिल किया है। छत्तीसगढ़ के किस जिले के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र हासिल किया है? इसका सही उत्तर है महासमुंद में। पिछले वीडियो का क्विज क्वेश्चन है कि एनीमिया मुक्त भारत अभियान में छत्तीसगढ़ देश में कौन से स्थान पर है? तो छत्तीसगढ़ तीसरे स्थान पर है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि छत्तीसगढ़ योजनाओं की वीडियो आज आठ बजे अपलोड होगी, जो महिला सुपरवाइजर के साथ साथ अन्य छत्तीसगढ़ के एग्जाम्स में भी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। छत्तीसगढ़ में पिछले साढ़े चार वर्षों में कितने स्टार्टअप इकाइयां पंजीकृत हुई है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आठ सौ अड़तीस। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा लागू नवीन औद्योगिक नीति दो हज़ार उन्नीस से चौबीस में स्टार्टअप को प्रोत्साहन देने के लिए बनाई गई नीतियों का परिणाम है कि पिछले साढ़े चार वर्षों में आठ सौ अड़तीस स्टार्टअप इकाइयां पंजीकृत हुई हैं। नवीन औद्योगिक नीति में पहली बार इंक्यूबेटर्स की स्थापना एवं संचालन के लिए अनुदान का प्रावधान किया गया है। राज्य सरकार द्वारा लागू नीतियों एवं उनके उचित क्रियान्वयन से राज्य की स्टार्टअप इकाइयां देश में अपनी पहचान बनाने में कामयाब हुई हैं। जून दो हज़ार बाईस में बेंगलुरु में आयोजित All India Council for Robotics and Automation द्वारा आयोजित India first tech startup conclave में छत्तीसगढ़ के स्टार्टअप को चार श्रेणियों में बेस्ट स्टार्टअप का अवार्ड मिला है। इसी तरह जुलाई दो हज़ार बाईस में भारत सरकार द्वारा घोषित स्टेट स्टार्टअप रैंकिंग दो हज़ार इक्कीस में स्टार्टअप इकोसिस्टम के विकास के लिए छत्तीसगढ़ को एक्सपायरिंग लीडर के रूप में सम्मानित किया गया था।
राज्य में उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार विभाग भारत सरकार से मान्यता प्राप्त स्टार्टअप इकाइयों की वर्तमान संख्या 1012 है, जिसमें से 838 स्टार्टअप इकाइयां पिछले साढ़े चार वर्षों में पंजीकृत हुई हैं। दोस्तों, छत्तीसगढ में स्टार्टअप इकाइयों की वर्तमान संख्या जो है वो कुल 1012 है, जिसमें से 838 स्टार्टअप इकाइयां पिछले साढ़े चार वर्षों में पंजीकृत हुई हैं। दोस्तों, इसी प्रश्न को अपने दूसरे तरीके से कैसे पूछा जा सकता है? India first tech startup conclave में छत्तीसगढ के स्टार्टअप को कितनी श्रेणियों में बेस्ट स्टार्टअप का अवार्ड मिला है? तो चार श्रेणियों में जो है बेस्ट स्टार्टअप का अवार्ड मिला है छत्तीसगढ को। अगला प्रश्न है, बस्तर संभाग का पहला जिला कौन सा है जहां पर वायरोलॉजी लैब की सुविधा प्रारंभ होने जा रही है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, दंतेवाड़ा में। बस्तर संभाग के दंतेवाड़ा ऐसा पहला जिला चिकित्सालय है जहां पर वायरोलॉजी लैब की सुविधा प्रारंभ होने जा रही है। इससे पूर्व भी मुख्यमंत्री के घोषणा अनुसार जिला चिकित्सालय में सीटी स्कैन की सुविधा शुरू हो गई है, जिसका लाभ दूर-दूर के ग्रामीण जन उठा रहे हैं। आपातकालीन स्थिति में लोगों को सीटी स्कैन की सुविधा जिला चिकित्सालय में मिल रही है। अब जगदलपुर जैसे बड़े शहरों में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। वायरोलॉजी लैब की स्थापना के पश्चात जिला चिकित्सालय में हेपेटाइटिस बी एवं सी की जांच किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, बस्तर संभाग के दंतेवाड़ा जिला चिकित्सालय में वायरोलॉजी लैब की सुविधा प्रारंभ हो, होने जा रही है और बस्तर संभाग का दंतेवाड़ा जिला पहला जिला है या दंतेवाड़ा जिला चिकित्सालय पहला चिकित्सालय है जहां वायरोलॉजी लैब की सुविधा प्रारंभ हो गई है। दंतेवाड़ा जिला चिकित्सालय के वायरोलॉजी लैब में यह जांच जो है निःशुल्क की जाएगी, जिससे मरीजों को फायदा मिलेगा और महीने भर का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। रिपोर्ट शीघ्र ही मिल जाएगी। मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी ने बताया कि बस्तर संभाग में यह पहला जिला चिकित्सालय होगा जहां वायरोलॉजी लैब की सुविधा प्रारंभ होने जा रही है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ के गोदना हब के रूप में किसे विकसित किया जाएगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, महादेव घाट को। Raipur के महादेव घाट को छत्तीसगढ के गोदना हब के रूप में विकसित किया जाएगा। यहां पर एक ही छत के नीचे छत्तीसगढ के परंपरागत गोदना कलाकारों को जगह दी जाएगी। यहां से वे न केवल अपने इस पुरखौती कला को आगे बढ़ा सकेंगे, बल्कि आय का एक निश्चित जरिया भी बना पाएंगे। और अगले हफ्ते यहाँ तीन दिनों का बड़ा टैटू कार्निवाल आयोजित किया जाएगा, इसकी तैयारी चल रही है। और इस टैटू कार्निवल के आयोजन का जो शुभारंभ है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी करेंगे। छत्तीसगढ की पहचान गोदना आज की मॉडर्न सोसाइटी में टैटू के आर्ट के रूप में जाना जाता है। यह कला छत्तीसगढ की पुरखौती और परंपरागत कला है।
अगला प्रश्न है, कोदो कुटकी और रागी की खेती के लिए सब्सिडी देने वाला देश का एकमात्र राज्य कौन सा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी छत्तीसगढ़। कैबिनेट मंत्री श्री अकबर ने वनांचल ग्राम में भेंट मुलाकात करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ में लघु धान्य, कोदो कुटकी, रागी के उत्पादन को बढ़ावा देने तथा उत्पादक कृषकों को वाजिब मूल्य दिलाने के लिए छत्तीसगढ़ मिलेट्स मिशन संचालित की गई है। और छत्तीसगढ़ देश का एक लौता राज्य है जहां कोदो तीन हजार रुपए प्रति क्विंटल, कुटकी तीन हजार एक सौ रुपए प्रति क्विंटल और रागी तीन हजार पांच सौ अठहत्तर रुपए प्रति क्विंटल की दर से खरीदी जा रही है। इनके प्रसंस्करण और मार्केटिंग की व्यवस्था भी छत्तीसगढ़ सरकार ने की है। कोदो कुटकी और रागी की खेती के लिए राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत सब्सिडी देने वाला देश का एकमात्र राज्य छत्तीसगढ़ है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, देश का एकमात्र राज्य जो कोदो कुटकी और रागी की खेती के लिए सब्सिडी देता है छत्तीसगढ़ है। और कौन सी योजना के अंतर्गत है? राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत यह सब्सिडी दी जाती है। अगला प्रश्न है, स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम घुघुआ के छात्रों ने आईआईटी गुवाहाटी में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पहला। स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम घुघुआ के छात्रों ने पेट्रोल की चोरी रोकने के लिए एक अनोखा यंत्र बनाया है, जिससे पेट्रोल पंपों द्वारा पेट्रोल की चोरी रोकी जा सकेगी। इस मॉडल को उन्होंने ministry of education innovation cell MIC एवं all India council for technical education ICTE की ओर से innovation design and entrepreneurship boot camp में प्रस्तुत किया। यह आयोजन 22 जून से 26 जून को देश के 6 जून में किया गया था, जिसमें Swami Atmanand English medium school Ghughua Patan के छात्र आयुष जोशी और पूर्वेश निषाद के द्वारा बनाए गए प्रोजेक्ट स्मार्ट व्हीकल का चयन आईआईटी असम गुवाहाटी के लिए किया गया था, जिससे देश के विभिन्न प्रांतों से कॉलेज एवं स्कूल की 60 टीम एवं 150 छात्रों ने भाग लिया था, जिसमें से इनके द्वारा बनाए गए प्रोटोटाइप स्मार्ट व्हीकल ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। इसके पूर्व भी ओपी जिंदल यूनिवर्सिटी रायगढ़ द्वारा आयोजित national टेक्निकल फेस्ट 2.0 में भी प्रथम पुरस्कार एवं 15,000 की राशि प्राप्त की थी। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ का विश्व प्रसिद्ध दशहरा पर्व वर्ष 2023 का प्रथम विधान पाठ यात्रा कार्यक्रम कब शुरू किया जाएगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी 17 जुलाई को किया जाएगा। विश्व प्रसिद्ध दशहरा पर्व वर्ष 2023 का प्रथम विधान पाठ यात्रा कार्यक्रम 17 जुलाई हरियाली अमावस्या के दिन पाठ यात्रा पूजा विधान कार्यक्रम मां दंतेश्वरी मंदिर के सामने संपन्न किया जाएगा, जिसमें बस्तर संभाग के सभी गणमान्य नागरिक, मांझी, चालकी, पुजारी, रावत एवं जन समुदाय शामिल होंगे।
दोस्तों आज के लिए आपका प्रश्न है, छत्तीसगढ का पहला बर्ड सफारी निम्न में से कहां बनाया जा रहा है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका सही उत्तर आप हमें हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों उत्तर गलत हो या सही, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.